अस्सलाम वालेकुम कैसे हो फ्रेंड्स आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक हो गए हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है। फ्रेंड्स बच्चे भी उठ चुके हैं। अजान थोड़ा ज़्यादा सोया था। अजान काफ़ी लेट उठा था, जो छोटा वाला है और बाकी दो बच्चे उठ चुके थे। थोड़ा लेट उठे हैं बिकॉज़ अभी स्कूल भी ऑफ़ है ना। इन लोग की टेन टू ट्वेल्व डेज़ का ऑफ़ है। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो जाएगा तो बच्चों की बुक्स वगैरह भी आ जाएगी। वही as usual new year start हो जाएगा उनका ना। अगले स्टैंडर्ड के लिए बच्चे तैयार हो जाएंगे तो इंशाल्लाह बस ये दस दिन अच्छे से गुजर जाए। अरशान के भी रोज़े में उसको थोड़ी सहूलत हो जाएगी ना, एक एडवांटेज हो जाता है बिकॉज़ स्कूल नहीं होता है। वरना स्कूल में एज़ यूजुअल बस सहरी के बाद हार्डली कुछ सोने मिलता है और फिर बच्चों को स्कूल जाना होता है और फिर अरशान आता भी है तो थ्री थर्टी हो जाता है। तो बहुत डिफ़िकल्ट टाइम उसका जो गुजरता है स्कूल में। अभी वो आने वाले दिन होने वाले, गुजरने वाले ऑफ कोर्स सारे बच्चों को हो जाता है क्योंकि ऐसा गल्फ़ में है कि टेन टू ट्वेल्व डेज़ फिर भी ऑफ़ हो जाता है। बाकी I am sure India में, पाकिस्तान में और काफ़ी कंट्रीज़ में, कई कंट्रीज़ में अभी तो बच्चे स्कूल गोइंग है, रोज़े की हालत से कितने जाते हैं, कितने रोज़े नहीं रख पाते बच्चे, इसी वजह से कि गर्मी ना हो जाए। खैर अल्लाह बच्चों को सब्र दे इंशाअल्लाह ताला और अल्लाह वैसे तो बेशक माफ़ करने वाला है, बस जो बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उन्हें थोड़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो जाती है क्योंकि उन पर फ़र्ज़ हो जाते हैं ना, और फिर उन्हें रख के ऑफकोर्स स्कूल जाना होता है, ट्यूशन्स एंड ऑल, तो इट्स अ डिफ़िकल्ट टास्क. तो अल्लाह ताला बस बच्चों की हिम्मत बनाए रखें इंशाअल्लाह। यहाँ मैं बच्चों की बेड सही करने लगी थी क्योंकि दोनों को फिर मैंने फ़ोन दे के यहाँ बिठा दिया था एक रूम में, बाजू का भी रूम मैंने क्लियर कर लिया था। बेडरूम में यहाँ पे असल में दोनों बच्चे सोते हैं और वहाँ पे छोटे को लेके हम दोनों सोते हैं, हस्बैंड वाइफ और छोटा वाला आसान। तो बस यहाँ का भी क्लियर कर लिया। मीन वाइल आज मैंने सोची थी गोश्त की बिरयानी बना दूँ, तो मैंने मीट को तो क्या किया था, मैंने फ़जर में जब सहरी हो गई थी ना, फिर नमाज़ वगैरह के बाद मैंने गोश्त निकाल के रख दी थी बाहर ताकि वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। एक बार गोश्त रूम टेम्परेचर पे आ जाने के बाद ना हम आसानी से cooking कर सकते हैं, पानी में उसे रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो खैर एक ही टाइम की बस बनानी थी, फिर थोड़ी सी फ्रेंड को भी भिजवानी थी, तो मैंने बिरयानी बनाने का सोची और गोश्त की बिरयानी बस बना रही हूँ। जो व्हील होता है ना उसकी मैंने बिरयानी बनाने का स्टार्ट की थी। अब मैंने क्या किया है, वहाँ पे जाके मैंने गोश्त भी वॉश करके आ गई थी, बट अजान इतना रो रहा है क्योंकि ये सो के उठा है ना, तो बस उसे मैं सेट करती रहती हूँ और किचन में जाती रहती हूँ। यकीन माने फ्रेंड्स, इतनी बार आना जाना होता है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। छोटे बच्चों के साथ ये सब डील करना ही पड़ता है। बड़ों को तो मैंने फ़ोन दे के एक घंटे के लिए बिठवा दी। देख सकते हो यहाँ पे मैंने गोश्त उबालने के लिए रख दिया। आप देख सकते हो किस तरह से मैं कर लेती हूँ। हमेशा मैं आपको कहती हूँ ना, मैंने मीट को बॉईल करके रखा, ये है मेरा तरीकाकार मीट को बॉईल करने का। कुकर में प्रेशर में मैं देखिए मीट डाल देती हूँ, थोड़ा सा पानी डालती जो कि मीट के नीचे ही रहना चाहिए, फ्लोट नहीं होना चाहिए, मीट ज़्यादा ऊपर, पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। गरम मसाला मैंने एक खाने का चम्मच डाला है, वन टीस्पून।
फिर मैंने इसमें डाला है सॉल्ट वन टीस्पून ये है जिंजर गार्लिक पेस्ट। मैंने दो दो मतलब एक टेबल स्पून अगर भर के गार्लिक ले रहे हो ना आप तो जिंजर आपको वन टीस्पून ही लेना है। इस तरह से करना है। मतलब हाफ़ हाफ़ रेशियो कर देना है, समझे? एक चम्मच आपने लिया है अगर लहसुन तो आधा चम्मच आपको लेना है अदरक का, इस तरह से रहेगा रेशियो इसका। तो एकदम परफेक्ट बैलेंस बनता है जिंजर गार्लिक का। ये मेरा डिफरेंट अलग अलग है, इसीलिए मैंने इस तरह से आपको बता दिया, वरना अमूमन मेरा मिक्स ही रहता है। अब मैंने क्या किया है, प्याज आधी लिया है फ्रेंड्स, और आधी प्याज को भी इसमें डाल दी हूँ। अब मैं इसे मिक्स करके प्रेशर लगा दूँगी। प्रेशर बहुत ईजी है, तीन से चार बार बस आपको हाई पे करवाना है, हाई फ्लेम पे प्रेशर देना है और फिर आपको सिम कर देना है। एकदम भी सिम नहीं होगा, मीडियम फ्लेम हो जाएगी। सही है, उतनी मीडियम फ्लेम पे आपको रखनी है four to eight minutes, four to five minutes में आराम से हो जाता है, एट मिनट्स भी बहुत हो जाएगा फ्रेंड्स। और ये पूरी तरह से अच्छे से कुक हो जाना चाहिए। यहाँ पे मैंने इसे बस मैंने फोर फ्लेम करी थी, फोर विसल्स कर दी थी हाई फ्लेम पे, और मैंने आके चेक करी ना, थोड़ा सा मैंने मीडियम रखी थी, देख सकते हो नीचे नीचे घुमा देती हूँ मैं तो ये मीडियम हो जाता है। और मैंने ऑफ़ कर दी थी। फिर मैं वापस अजान के पास चली गई थी, बहुत हैरान कर रहा था और मैं भूल ही गई कि मुझे जाके चेक करना है। दोपहर हो चुकी है, देखो मैं गोश्त को चेक करना आई हूँ और ये कितना हार्ड है, मुझे इतना नहीं चाहिए। ये फिफ्टी परसेंट कुक है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कुक नहीं हुआ है, लेकिन ये हार्ड है, ठीक है। ये बिरयानी में नहीं चलेगा, फिर एकदम च्यूवी हो जाता है गोश्त। तो इसे मुझे और विसल करवाना है, तो अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पे ही फाइव मिनट्स के लिए रख दूँगी, तो आराम से सॉफ्ट हो जाएगा। बस मैंने एकदम फास्ट पे नहीं की, एक ही सीटी बस हाई आ जाती है ना जब, एक ही, उसके बाद ही आपको मीडियम कर देना है, सही है। इस तरह से आपको करना रहेगा तो आराम से आपका गोश्त एकदम से सॉफ्ट हो जाएगा। असल में रूटीन इतनी टफ होती जा रही है, बच्चे हैं घर में, आपको तो पता है बच्चे हैं अभी दस दिन के लिए घर में, तो इतनी ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो जाती सारे बच्चों की एज डिफरेंस के हिसाब से ना, अलग अलग बच्चे इस अपनी अपनी मर्ज़ी के हिसाब से तंग करते करने लगते हैं अपनी माओं को। हस्बैंड्स तो क्या ड्यूटी पे होते हैं, वो तो बेचारे खुद ही काम से ही परेशान हो जाते हैं। तो cooking, इफ्तारी और डिनर और वेरी इंपॉर्टेंट है, मेरे घर में राइस बनने ही है, मतलब पुलाव के बिना चलेगा ही नहीं। तो किस तरह से बच्चों को एंगेज करूँ मेरे तो समझ नहीं आता, इतना ज़्यादा वो हो जाता है ना, घर में कायोस क्रिएट हो जाता है, क्योंकि बच्चे बोर होने लगते हैं और इतना स्क्रीन हम दे भी नहीं सकते। आधा घंटा भी स्क्रीन दे दी, एक घंटा भी स्क्रीन टाइम हो गया तो वो इनफ है, मोर देन इनफ है। माशाल्लाह से ऐसा नहीं कि बच्चों को कोई चीज़ की कमी है, टॉयज़ है, टीवी देख सकते, लेकिन नहीं, इन लोगों को बोर हो जाना है और इतना ज़्यादा इन लोगों को अच्छा लगता है किचन में आने, मम्मी हेल्प करवा दो, क्योंकि यही एक डिफरेंट इन लोगों के लिए एक्टिविटी हो जाती है ना। तो क्योंकि कल अजिक ने काफ़ी टाइम स्पेंड किया है, उसने मुझे आटा गूंद के दिया है, उसने मुझे बेसन का घोल बना के दिया है, तो आज अरशान ने मुझसे बोल दिया था मम्मी मैं तुम्हारे साथ खाना बनाऊंगा, मैं तुम्हारे साथ बस किचन में हेल्प करवाऊंगा। अब उसे क्या पता है कि यहाँ पे बिरयानी बनने वाली है आज, तो वो आ गया था बिरयानी बनाने और यहाँ पे इतना हमने एंजॉय किया, इतना अच्छा टाइम स्पेंड हुआ बच्चों के साथ, उनका भी टाइम पास हो गया और मैंने भी खूब मज़े की उनके साथ। यहाँ पे वो पटेटोज़ को फ्राई कर रहा है बिरयानी के लिए।
और पहले इसे फ्राई करके निकालेगा। हम लोग बहुत मस्ती मजाक कर रहे थे फ्रेंड्स, <laughs> यहाँ पे आप देख सकते हो।
थोड़ी सी और डालूं?
उसे मैं सारा सब ये मेरे सुपरविजन में हो रहा है, बिल्कुल मैंने उसे छोड़ के नहीं गई थी किचन से बाहर। पूरा टाइम मैंने उसके साथ स्पेंड किया और पूरी बिरयानी मोस्टली उसने ही समझो बना लिया है। मिक्सिंग एंड ऑल मैं उसे सिखा रही थी किस तरह से स्पैचुला डाल के ना मिक्स किया जाता है। तो उसे मैंने जैसे जैसे बोली ना, उसने सारे रूल्स फॉलो किया। उसे थोड़ा डिफ़िकल्ट हो रहा था बट उसे ही करने का शौक है फ्रेंड्स। मैंने कुछ फोर्स नहीं की हूँ कि चलो आज तुमको खाना बनाना है या तुमको यूट्यूब पे दिखना है क्या, ऐसा सब कुछ नहीं है। बच्चे खुद ही इतने बोर हो जा रहे घर में रह के, क्योंकि पूरे सुबह से सिक्स सिक्स ओ क्लॉक से घर से निकलते बच्चे, और मेरे बच्चे घर में आते हैं, अजीक आ जाता है वन थर्टी को और अरशान थ्री थर्टी फोर हो जाता है उसे आए तक। तो इतना टाइम अभी घर में क्या करेंगे, तो इसीलिए उन लोग को अच्छा लगता है कि किचन में आके मम्मी के साथ ये सब काम किया जाए। इफ्तार के लिए भी हेल्प करवा देते हैं और खाना हमारे यहाँ मस्ट है। इफ्तार जो भी रहे थोड़ा बहुत खाना खाए बिना मेरे हस्बैंड को चलेगा नहीं। पुलाव या बिरयानी फिक्स है मेरे घर में। तो अजीक भी यहाँ पे आ गया है कि मैं भी काम करवाऊँ, लेकिन उसकी हाइट काफ़ी छोटी है ना, तो उसे यहाँ पे जम नहीं रहा है।
हाँ सन है ना। भूत लग रहा है खड़े रह के पका रहा था।
<laughs> खड़ा है कैमरे पे देखते हुए उसने देख लिया अरशान कर रहा है, तो उसको ऐसा है कि मैं भी करूँ। मैंने इतना समझा कि तुमने कल कितना सारा सामान बनाया, आज भाई को इफ्तारी की तैयारी करने दो, तो मैंने उसे समझा के बहला फुसला के बाहर भेज दी हूँ। <laughs> अरशान बोलने लग रहा था कि मैं दिख रहा हूँ, तो मैंने ली मम्मा नहीं देखती है ना कैमरे में, आप तो सामने दिखोगे, जाओ। <laughs> बहुत यहाँ मज़ा आ रही थी बिरयानी बनाने में, मसाला भी बहुत अच्छे से। <laughs> मस्ती देखिए, हम माँ बेटों की मस्ती इस तरह से चल रही थी रोज़े में। इफ्तार के टाइम ये सब चल रहा था। ये असर का टाइम होने लगा तो ऑलमोस्ट चार बजे के बाद का टाइम है ये, जब हम यहाँ पे किचन में आए थे। मैं उसे वही बोल रही थी आलू अच्छे से मिक्स करो, ये नहीं कि आलू ही टूट जाए। तो यूट्यूब फैमिली भी क्या बोलेगी, देखो बच्चे को लगा दिए काम पे। <laughs> यहाँ पे बच्चा खुद दिखा दिखा के पका रहा है अपनी यूट्यूब फैमिली को कि मम्मी मैं ये दिखा रहा हूँ, दही ऐसे फेंटते हैं। मैंने भी अच्छा सही है, तुम दिखा दिखा के अच्छे से बना दो, मैं तुमको शूट करती हूँ।
दिखा रहा हूँ।
तो वो अच्छे से खैर उसने बना दिया माशाल्लाह। काफ़ी छींटे उड़ रहे थे तो वो तो एक बार भाग गया कि मम्मी छींटे उड़ रहे। नीचे पैर पे भी अगर कुछ लगता है ना बच्चों के तो इतने ज़्यादा वो हो जाते अरे मम्मी कुछ छूब रहा है, अरे मम्मी कुछ लग रहा है। ऑफ कोर्स यहाँ cooking हो रही है, तेल के छींटे उड़ रहे, हाँ गोश्त गिर गया होएगा, कुछ भी हो सकता है। नीचे स्टिक ये देख सकते हो छोटी सी पन्नी है, तो वो रैपर उसके पैर पे चिपक गई तो ऊ ऊ करके वो भाग गया बाहर। मम्मी यहाँ पे कुछ है क्लीन करना है। यहाँ पे ना पटेटो स्टिक हो गए थे ना, मतलब कैसे ऑफ कोर्स फास्ट है ना फ्लेम, तो हमें अच्छी तरह से घसते हुए से रब करते हुए निकालना है। तो उसने छोड़ दिया था, मैंने ली दही फट जाएगा।
ये टाइम पे आपको अच्छे से मिक्स करना है। तो खैर मैंने उससे ले ली क्योंकि आखिर उसको थोड़ी ये सारा इतना परफेक्ट परफेक्शनिस्ट हो जाएगा एक ही बार में। एक दो बार काफ़ी बार बनाया उसने पुलाव वगैरह में हेल्प करवाया है। मैं उसे प्रॉपरली फॉलो करवाती हूँ, ऐसा करो, वैसा करो, गाइड कर देती हूँ। गाइड करना हमारा काम है कि आप इस तरह से आगे जाओ। उसे डर क्या लगता है मालूम? स्प्लटरिंग का। एक, क्योंकि एक से दो बार उसने जब बघार डाला है ना तो बहुत ज़ोर से स्प्लटर हुआ है तो वो भाग गया था। <laughs> किचन से भाग जाता है। <laughs> फिर थोड़ी देर के बाद फिर से वापस आ जाता है कि मम्मी लाओ मैं कंटिन्यू करूँ, मैं बनाऊँ। बस फ्रेंड्स, कैसे बिरयानी की मसाले की बात कर लेती हूँ अब मैं आपसे। <laughs> अरशान की चक्कर में मेरी रेसिपी आपको बताने रह गई। खैर, मैंने आपके साथ काफ़ी टाइम शेयर किया है बिरयानी की रेसिपी और आपने देखे होंगे अलग अलग टाइप की मैं बिरयानी ज़रूर बनाती रहती हूँ। ये देख सकते हो, उस पर छींटे उड़ रहे तो वो भाग जा रहा है। एनीवेज पटेटो को पहले हमने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। पटेटोज फ्राई होने के बाद मैंने बिलिस्ता रेडी रखा था, जो रमज़ान के पहले ही मैंने आपसे शेयर की वीडियो। वो बिलिस्ता दो मुट्ठी भर के अरशान ने डाल दिया था। फिर वो बिलिस्ता के बाद, बिलिस्ता डाल देने के बाद जो अनियंस है ना, वो डालने के बाद इसमें क्या है सॉल्ट और बिरयानी मसाला। फिर इसमें एक बड़ा सा टमाटर और ग्रीन चिलीज गई है फ्रेंड्स और गरम मसाला पाउडर। फिर इसमें बॉइल्ड मीट डालना है। मीन वाइल ये सब भूनते रहना है आपको। बॉइल्ड मीट डालना है, उसका पानी थोड़ा थोड़ा करके इसको भूनते रहना अच्छी तरह से, जब तक पटेटोज अच्छे से गल ना जाए, सॉफ्ट ना हो जाए। फिर एंड में दही फेंट के डालना है। साइड में यहाँ पे जो कुकर में आप देख रहे हो, यहाँ प्रेशर में हो रहा है रगड़ा, जो येलो पीस होता है ना, बहुत से लोग जानते होंगे, रगड़ा होता है जो, वो हस्बैंड को मतलब तीनों टाइप के चने बहुत ज़्यादा पसंद है, काबुली चने, काले चने और जिसे येलो पीस कहते हैं ना, पीस, वो भी उन्हें बहुत पसंद है। तो मेरे घर में ये आपको मस्ट है, ये और राइस तो दिखेगा ही दिखेगा। और फ्रूट्स तो मैं जानबूझ के इंक्लूड करती हूँ डेली डाइट में, कभी फ्रूट चाट, कभी फ्रूट कस्टर्ड, कभी नॉर्मल फ्रूट्स कट करती हूँ। फ्रूट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, मैं ज़रूर ऐड करती हूँ उसे इफ्तार के टाइम। यहाँ पे अच्छी तरह से मसाला भून रहा है, खोल खोल के हम चेक कर रहे हैं कि हो गया है कि नहीं। तेल सेपरेट हो जाने के बाद हमने इसमें कोरिएंडर लीव्स डाल देना है और फिर राइस को अच्छी तरह से दम पे दे देना है, जो मैंने काफ़ी टाइम आपसे शेयर कर चुकी हूँ। बस देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से करना पड़ता है कि ताकि बच्चे बोर ना हो जाए। आप भी सोच रहे हैं कि बच्चे क्या कर रहे हैं, यूट्यूब पे आने के लिए तो नहीं कर रहे। नहीं फ्रेंड्स, मेरे बच्चे इतने बोर हो रहे, अभी तो तीन ही दिन हुए हॉलीडे के, अभी और आठ नौ दिन इस तरह से गुजारने हैं। तो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है करने कुछ ना कुछ, तो मैं भी उन्हें, ये बच्चों के लिए अच्छा होता है ना फ्रेंड्स, उनकी लर्निंग हो रही है और क्या अच्छा है। बच्चों लोग अगर देखो मम्मा लोग ब्रूम करती है, मम्मा अगर वैक्यूम करती है, तो बच्चे सामने से बोलते हैं हमने हमें भी करना है, तो अगर हम उन्हें देंगे ही नहीं तो वो सीखेंगे कब। तो इस तरह से अगर मैं ब्रूमिंग करती हूँ, वैक्यूम करती हूँ, मेरे बच्चे मांगते तो ऑफकोर्स मैं उन्हें दे देती हूँ। दो तीन ब्रूम है, एक मैं छोटे वाले को देती हूँ, मिनी भी अभी मांगने लगा है, जो मिनिएचर है छोटा अजान, वो भी ब्रूम मांगता है कि मुझे भी मारना जब अजिक मार रहा है तो, तो एक छोटे साइज़ का ब्रूम है, मैं उसे भी पकड़ा देती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं मना करती हूँ।
क्योंकि हमारा काम है ना बच्चों को तो बिज़ी करना है, टॉयज़ कितना खेलेंगे, स्क्रीन कितना देखेंगे, तो इस तरह से घर के काम ही कर लेंगे। माशाल्लाह से कल अज़ीक ने पूरा बेड क्लीन किया, मुझे इतना अच्छा लगा, सब कुछ ये करता है ना, कुछ ना कुछ चीज़ें बच्चे करते हैं, तो इसीलिए मैं शूट कर लेती हूँ ताकि मैं आपसे शेयर कर सकूँ, मोटिवेशन मिल सके इस तरह से कि हम एज अ पेरेंट हमारा काम है कि बच्चों को हमें काम सौंपना चाहिए, देना चाहिए। अगर हम देंगे ही नहीं, प्रैक्टिस नहीं कराएंगे तो फिर कहाँ से उन्हें आएगा ना। बस इस वजह से मैं भी उन्हें करने देती हूँ और परमिशन दे देती हूँ। और खैर मेरा भी टाइम अच्छा स्पेंड कर, हो जाता है बच्चों के साथ, माशाल्लाह अच्छा ही लगता है। ठीक है, मस्ती मजाक सब कुछ एक जगह है, पढ़ाई एक जगह है, और ये सब चीज़ एज अ फ्रेंड भी, फैमिली एज अ फ्रेंड भी रहना चाहिए पेरेंट्स को। सिर्फ पेरेंट्स बन के एक स्ट्रिक्ट मदर, एक स्ट्रिक्ट फादर की तरह बिहेवियर बच्चों के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। उन्हें एक अच्छा फील होना चाहिए घर आने के बाद कि हाँ मेरे पेरेंट्स हैं मेरे लिए, उन्हें सिक्योरिटी फील होनी चाहिए ना, एक सिक्योर होना चाहिए बच्चा। तो इसीलिए एज अ फ्रेंड उनके साथ ज़रूर डील करना चाहिए हमें, उन्हें उनके साथ हंसी मजाक करनी चाहिए। तो बच्चे बच्चे ना अपनी सारी चीज़ें शेयर करते हैं आपसे, कुछ उन्हें गलत ठीक जो भी लगता है ना, स्कूल की चीज़ें कुछ भी चीज़ें आपसे शेयर करेंगे। अगर आपसे फ्री नहीं होएंगे तो फिर वो कहाँ से शेयर करेंगे कोई बातें। बहुत सारी चीज़ें फिर बच्चे ना छुपाने लगते हैं जो अच्छी अभी नहीं है फ्यूचर के लिए। तो इसीलिए बच्चों के साथ एज अ फ्रेंड ही रहना चाहिए, हर चीज़ उन्हें करने देना चाहिए। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, अगर बच्चे हाथ से करेंगे नहीं कोई चीज़, परफॉर्मेंस ही नहीं होएगी अगर उनको हम हाथ में कुछ चीज़ देंगे ही नहीं, सौंपेंगे ही नहीं करने, तो कैसे वो लोग करेंगे ना। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें बच्चों को हाथ में देना चाहिए। जैसे लर्निंग में कैसा होता है, प्रैक्टिकल कैसा होता है ना, सिर्फ लर्निंग लर्निंग से कुछ नहीं होगा, प्रैक्टिकली भी उसे हमें करना है ना हाथ से। इसीलिए अभी मुझे cooking कहाँ आती थी, बंदा कर रहा है तभी तो cooking आ रही है ना। मेरा तो cooking अब मतलब एक पैशन बन गया है मुझे, मतलब I love cooking, तो इसीलिए मैं सारी रेसिपीज़ इजीली बना लेती हूँ मुझे, क्योंकि अच्छा लगता है cooking करना ना, चीज़ों को नया नया चीज़ करने के लिए, रेसिपी में नई नई चीज़ ऐड ऑन करने के लिए, ये सारी चीज़ें मेरी ही दिमाग की है माशाल्लाह से कि किस तरह से स्टोर करके रखूँ, किस तरह से अपनी लाइफ को ईजी करूँ, क्या बेस्ट हो सकता है, कौन सी फूड इस तरह से रखने से हमारी हेल्प हो सकती है आगे चल के। बस इस तरह से मैं ना यूज़ करती हूँ मेरे टिप्स और ट्रिक्स। तो मुझे जो जो आइडिया है बस मैं आपसे शेयर करती हूँ कि मैं इस ऐसी अपनी लाइफ जीती हूँ, क्योंकि बच्चों के साथ बहुत टफ होता है हर मदर्स के लिए अपनी लाइफ को ईजी करना, उनके हाथ में ही, कोई बाहर वाला आके हमारी लाइफ को ईजी करके नहीं देगा, हमें खुद को अपनी लाइफ सही एंगल पे लाना है। इसीलिए आपको जो बेस्ट लगता है आप वो करो, आपको अपने बच्चों के लिए जो बेस्ट लगता है उस चीज़ की उनके उन्हें ट्रेनिंग दो। ये नहीं कि हम दूसरे को ऑब्जर्व करते रहे कि हाँ ये बंदा ऐसा कर रहा है तो ये हमें भी करना है, नहीं, अपनी लाइफ अपना खुद जिए, अपना एंजॉय करिए। My life my rule ज़रूर ये याद रखिए। हमें दूसरों के लिए नहीं कि ये नहीं करता है तो हम भी ना करें, अरे ये ऐसा नहीं करते तो हम करेंगे तो अलग लगेगा। अरे भाई हमारी लाइफ है, हमको जैसे डील करना है, हमारी लाइफ जिससे ईजी होती है हमने तो वही करना चाहिए ना। तो इसीलिए अपने बच्चों को भी वैसे ही सिखाना चाहिए जो आपको बेस्ट लगता है।
जो आपके बच्चों के फ्यूचर के लिए अच्छा है। तो हमें उस तरह से बच्चों के साथ भी डील करना चाहिए, हमेशा बच्चों के साथ स्ट्रिक्ट नहीं रहना चाहिए, ठीक है। स्ट्रिक्टनेस इंपॉर्टेंट है, मैं नहीं बोल रही कि स्ट्रिक्ट पेरेंट नहीं बनना है, लेकिन एट अ टाइम कोई चीज़ पे स्ट्रिक्टनेस दिखाना है वहाँ दिखाओ ना, हर जगह नहीं दिखाना चाहिए बच्चों को। बच्चों को एक स्पेस देना चाहिए हमें, जैसे हमें एक स्पेस चाहिए रहता है ना, ठीक उस तरह से बच्चों को भी एक स्पेस चाहिए रहता है। एनीवेज बिरयानी यहाँ पे फ्रेंड्स बन गई है, दम दे दिया है मैंने, राइस डाल दिया है और सारे फूड कलर्स डाल दिए मैंने। रेड और येलो फूड कलर का इस्तेमाल किया। आपको जो भी येलो फूड कलर के अलावा आपको ग्रीन पसंद है तो आप ग्रीन भी डाल सकते हो, ऑप्शनल। कोरिएंडर लीव्स मैंने डाल दिए हैं और उसे 15 मिनट्स के लिए दम पे रख दिया है। मेरा रगड़ा भी बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है, तो मैंने उसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल के उसे एक नॉर्मल कंसिस्टेंसी फॉर्म कर ली प्रॉपर। अब अजान अरशान का हो चुका है और अजीक कुछ ना करे ये तो हो नहीं सकता। तो मैंने उसको बोली अभी ये क्या बनाएगा, अभी खाने की चीज़ तो मैं इसे दे नहीं सकती, इसकी हाइट इतनी छोटी है ना, अभी भी देख सकते हो पैर उचका उचका के ऊपर से ना ये रेसिपी बनाने जा रहा है। आज ये बनाने वाला है ऐसे एक स्ट्रॉबेरी डिप, चॉकलेट वाली डिप करके बनाएगा वो। वो अपने हिसाब से, अपने एज के हिसाब से उसने बना लिया। एनीवेज नो प्रॉब्लम, जैसे भी उसने किया है उसने अपने हिसाब से कोशिश किया है। वो अलग बात है कि प्रॉपर नहीं हुई, लेकिन बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छे से बनाया माशाल्लाह, बच्चे ने मेहनत किया है और मुझे भी अच्छा लगा। और उसी ने खाया, उसने इंजॉय किया और उसने अपने फ्रेंड्स को भी दे के आया दो पीस कि ये मैंने बनाया हूँ। आके मेरे को बोल रहा था मम्मी मैं मेरे फ्रेंड लोग को भी दूंगा, मैंने ली ठीक है। तो मैंने इफ्तार दिया था तो इसने भी जाके नीचे दे दिया, जो मेरी फ्रेंड है ना वहाँ पे। अजी को भी प्रॉपरली मुझे सारे बताना पड़े, अब इसे आप मिक्स कर लो, कितने सेकंड्स के लिए चॉकलेट को मेल्ट करना है, क्योंकि ज़्यादा देर करेंगे ना फ्रेंड्स तो ये चॉकलेट एकदम वो हो जाती है ना, अच्छे से मेल्ट नहीं होती, फिर उसका बटर वगैरह सारा ना अलग हो जाता है। इसीलिए ना फिफ्टीन फिफ्टीन सेकेंड्स पे ही चॉकलेट को मेल्ट करना चाहिए। अब ये काफ़ी हार्ड है क्योंकि रेफ्रिजरेटर में थी ना, तो फ्रिज में रखने से काफ़ी हार्ड रहती है चॉकलेट। तो फिर मैंने फिफ्टीन सेकेंड्स करवाया था इससे, फिर ये अभी नहीं हो रही थी सॉफ्ट, तो मज़ीद हमने फिर से इसे दोबारा से फिफ्टीन सेकेंड के लिए कर लिया। एक साथ बिल्कुल माइक्रो नहीं करना है चॉकलेट्स को, थर्टी सेकेंड्स पूरा कम्प्लीटली बिल्कुल नहीं करना, वरना आपकी चॉकलेट ख़राब होने का डर होती है। तो इसीलिए थोड़े थोड़े से इंटरवल्स पे उसे ऑफ कर देना। आप देख सकते हो चोको चिप्स बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। बस इसे फटाफट से मैं मिक्स करके दूध दे दूँगी। बच्चे जो भी काम करते किचन में मेरी सुपरविजन में करते, आप बिल्कुल भी ये नहीं सोचे कि बच्चे इनके किचन में क्यों रहते हैं। ऑफ कोर्स मेरे सामने रहते तो मैं करने देती हूँ, वरना बिल्कुल आने नहीं देती मैं मेरे बच्चों को यहाँ पे। एज अ रिस्पॉन्सिबल मदर हमें टेक केयर करना है, इसीलिए बच्चे ये सब फिर इंजॉय भी करते हैं। उनके लिए ये एक एक्टिविटी होती है, फ़न एक्टिविटी होती है कि देखिए अब ये डिप कर रहे हैं, फिर ये बटर पेपर पे रखेगा। इसका भी अच्छा फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स यहाँ थोड़ा स्पेंड हो गया। फिर बच्चे बर्तन धोने की भी ज़िद करते हैं। अजिंग ने तो कितनी बार चेयर लगा के माशाल्लाह से उसने यूटेंसिल्स क्लीन भी किया है ना, उसको पता है, उसने मेरे को ऑब्जर्व कर चुका है कि कैसे स्पॉन्ज को ना डिप करते, उसको स्क्वीज़ करते, फिर रब करने के बाद, स्क्रब करने के बाद ही वो उसे वॉश करता है। तो बस ये ऑब्जर्वेशन का ही कमाल है बच्चों के सामने, बोलते हैं ना जो करोगे वो करेंगे।
नमाज़ पढ़ोगे तो ही बच्चे नमाज़ पढ़ेंगे। आप हरकतें आपकी जैसे रहेगी, अगर आप गाने सुनोगे तो बच्चे आपके गाने ही सुनने वाले। तो बस ये बात है, बच्चे माँ बाप को ऑब्जर्व करते, चाहे वो छोटी एज के रहे या बड़े एज के रहे। अच्छे काम करना चाहिए, इसलिए बच्चों को बच्चों को बचपन से अच्छी चीज़ें और नेक हिदायत देना चाहिए। इंशाअल्लाह उम्मीद करती हूँ आपको भी मोटिवेशन मिला हो इस वीडियो से फ्रेंड्स। आप भी अपने बच्चों के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कीजिए, बच्चों को ना इंकरेज कीजिए हर चीज़ करने में, क्योंकि वो लर्न आपके पास ही करेंगे। बच्चे पूरा टाइम पेरेंट्स के पास ही रहते हैं, तो हमें हमारे बच्चों को इस तरह से लर्न करवाते रहना चाहिए और चीज़ों से प्ले करने देना चाहिए, क्योंकि फ़न और प्ले वे में सारा कुछ उन लोग लर्न कर लेंगे। बच्चों को छूने ही नहीं दोगे तो फिर बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है इसे अपनी लाइफ उनको भी गुजारना। ये देख सकते हो बहुत अच्छे से उसने बनाया, बटर पेपर पे रखा और एंड में जो चॉकलेट्स बची थी ना उसने बैठ के खाया भी आराम से। फिर बस फ्रेंड्स देखिए इफ्तार का टाइम हो गया, एकदम टाइम पे मैं आती हूँ असर की नमाज़ के बाद और आराम से अपना स्टार्ट करती है। ये सारा लेफ्ट ओवर्स है जो कल का बचा है। फॉइल बॉक्स में भी आपको एक लेफ्ट ओवर दिखेगा जो कल हस्बैंड ने सारा कुछ बनाया था ना, fry item, samosa and all वो सब। ये मेरी फ्रेंड ने नीचे पाकिस्तान पाकिस्तानी फ्रेंड है, वो मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है और उसने ये पिज़्ज़ा बनाया है तो उसने मेरे लिए पिज़्ज़ा भेजा है बच्चों के लिए, तो इसे भी इफ्तार के टाइम मैंने रख लिया, इफ्तार के टाइम उसने भेजा था। यहाँ थोड़े से फ्रूट्स कट कर लिए, बस दुआ मांग लेंगे फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। ये है फाइनल लुक बिरयानी की, माशाल्लाह ज़रूर कहना और दुआ में हमें याद रखना फ्रेंड्स। ये सारे लेफ्ट ओवर्स है कल के। बस हम दुआ मांग लेंगे, इफ्तार कर लेंगे, फिर बच्चे तरावी को चले जाएंगे इंशाल्लाह। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो friends please do subscribe my channel.
या अल्लाह हमारे रोज़े नमाज़ कबूल फरमा। आमीन। या अल्लाह हमारे गुनाह की बख्शिश फरमा।
इंशाल्लाह मिलती हूँ मैं अगली वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ।
आमीन। या अल्लाह हमें हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलने की तौफ़ीक अता फरमा।
टेक केयर फ्रेंड्स, बाय, अल्लाह हाफ़िज़।
आमीन। या अल्लाह हमें हमारे इस्लाम की राह, हमें इस्लाम पर चलने की तौफ़ीक अता फरमा। आमीन। या अल्लाह हमें अच्छा गुजरने की तौफ़ीक अता फरमा। आमीन। या अल्लाह हमारे रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। आमीन। या अल्लाह जो बीमार है उन्हें सेहत अता फरमा। आमीन। या अल्लाह जो परेशान है उनकी सारी तकलीफ़ और परेशानियों को दूर कर। आमीन। या अल्लाह जो।